namaskar dosto, मैं हूं आपका दोस्त नीरज देवड़ा। देखिए आज हम प्रिंसेस कट ब्लाउज़ की कटिंग करेंगे। प्रिंस कट ब्लाउज़ की लंबाई होगी तेरह इंच, चेस्ट होगा इसका थर्टी फोर, ये होगा अपर चेस्ट और थर्टी सिक्स रहेगा इसका फुल चेस्ट। अट्ठाईस इंच कमर, चौदह इंच शोल्डर, आर्म होल की गुलाई सोलह इंच, आस्तीन की लंबाई चार और आस्तीन की गुलाई बाइसेप बारह इंच। ठीक है, आगे का गला रहेगा छः और पीछे का गला रहेगा छः इंच। छः इंच गले पर हम इसलिए कटिंग बता रहे हैं क्योंकि कई दो तीन वीडियो से हमने आपको दस इंच गले पर कटिंग बताई है, तो इस वीडियो में हम आपको छः इंच गले पर कटिंग बताएंगे। और सिलाई क्लास का यही फार्मूला है, अगर हर वीडियो हम दस इंच आठ इंच गले पर बताएंगे तो आपको कन्फ्यूज़न होगा कि भाई कभी छः इंच हमने बना लिया तो कैसे कटिंग करेंगे। दोस्तों वीडियो को पूरा देखिएगा, अंत तक देखिएगा, क्योंकि वीडियो को जब हम पूरा कंप्लीट करते हैं और यहाँ पर डायग्राम बनाकर आपको बताएंगे कि हमने कहाँ कितना रखा था, कहाँ क्या करा था, तो इसे आप ज़रूर देखा कीजिए आखिरी में, क्योंकि अगर आप आखिरी का वीडियो नहीं देखते हैं तो आपको ये पहले का वीडियो बिल्कुल भी समझ में नहीं आएगा। ठीक है, तो एंड तक वीडियो देखिएगा। हर वीडियो में हम क्या करते हैं, जो पूरा गणित बताते हैं वो ऑल साइज के लिए बताते हैं, तो ऑल साइज के हिसाब से इसे किस प्रकार से समझेंगे आज मैं आपको ऑल साइज के हिसाब से समझाऊंगा। तो चलिए इस वीडियो को करते हैं शुरू। देखिए दोस्तों, सबसे पहले समझते हैं इस कपड़े को। कपड़ा हमारा कितना है? कपड़ा हमारा ये है अठहत्तर सेंटीमीटर और इसका जो पना अर्ज है वो है चौंतीस इंच। इस तरह से कपड़े को आप डबल घड़ी कर लेंगे। ठीक है, और इसकी बंद वाली साइड पीछे की तरफ है और खुली वाली साइड इस वक्त मेरी तरफ है। ठीक है, तो हम क्या करेंगे, सबसे पहले कटिंग करेंगे आस्तीन की। तो आस्तीन को हम यहाँ रख लेंगे ऐसे। ये देखिए, ये हमने चार फोल्ड में कपड़े को रख लिया है। ये देखिए आप, ये दो फोल्ड और दो फोल्ड ये बंद वाले। ठीक है, इस प्रकार से इस आस्तीन को यहाँ निकाल लीजिए ऐसे। अब देखते हैं हम, क्योंकि ये हमारा सादा ब्लाउज है, इसमें हमें तुरपाई पट्टी के लिए एक इंच आगे रखना पड़ेगा। तो हम क्या करते हैं, सबसे पहले यहाँ पर इस प्रकार से निशान लगाएंगे। ठीक है, ब्लाउज जो कटेगा प्रिंस कट पर कटेगा। तो प्रिंस कट इतने से कपड़े में किस प्रकार से बनता है आप आज देख लीजिए। ठीक है, तो देखिए आस्तीन की लंबाई हमारी कितनी है, चार इंच, तो हम इसे कितनी रख लेंगे, साढ़े चार इंच। ठीक है, और इसका आर्म होल गड्ढा रखेंगे हम ढाई इंच। ठीक है, आर्म होल का जो हमारा गड्ढा है वो रहेगा सोलह, तो हम इसे यहाँ पर आठ इंच पर इस प्रकार से मार्किंग कर लेते हैं। ठीक है, अब यहाँ पर बाइसेप कितना है इनका, बाइसेप है इनका बारह इंच, तो बारह इंच पर एक निशान लगाएंगे और इस स्केल को ऐसे रख देंगे यहाँ पर और यहाँ पर। ठीक है, ये हो गया। यहाँ से इस प्रकार से गुलाई ले जाएंगे ऐसे, ठीक है, और एक हाफ इंच अंदर से। ये हो गया हमारी फ्रंट की गोलाई। तो इस आस्तीन की कर लेते हैं कटिंग। अब देखिए जब हमने आस्तीन की कटिंग कर ली है, ये देखिए ये कपड़ा है हमारा चार फोल्ड वाला, तो हम इसे इस प्रकार से बिछाएंगे और ये जो बंद साइड है इसे अंदर रखेंगे ऐसे यहाँ पर। अब हम क्या करेंगे, एक निशान सबसे नीचे इस प्रकार से ड्राइंग कर लेंगे। अब ब्लाउज़ की लंबाई कितनी थी दोस्तों, इस ब्लाउज़ की लंबाई थी हमारी तेरह इंच, तो हम इसे कितना रखेंगे, चौदह इंच। चौदह इंच पर एक निशान लगाएंगे। इसका गला कितना है, छः इंच। जब गला हमारा छः इंच है तो छः इंच हमें इसका आर्म होल भी रखना है, ठीक है। अब देखते हैं कि आर्म होल छः इंच क्यों रखा हमने, और जब बड़े गला काटते हैं हम तो इसे साढ़े पाँच पर हम आर्म होल रखते हैं, ठीक है। तो यहाँ से इस प्रकार से अब देखिए जैसे इनका शोल्डर कितना था, चौदह इंच, लेकिन गला बैक नेक कितना है, छः इंच, तो इसका शोल्डर हमें कितना रखना पड़ेगा, इसका शोल्डर हम रखेंगे तेरह इंच, ठीक है। मात्र एक इंच हमने शोल्डर की चौड़ाई कम की है। यदि हम इसे ज़्यादा चौड़ाई कम कर देंगे तो हमारा यहाँ पर गला फंस जाएगा, यानी शोल्डर में ब्लाउज ठीक नहीं बैठेगा, ठीक है। तो आप मेरी बात समझिए, आप इसका गले की चौड़ाई हम कितनी रखेंगे, इसकी गले की चौड़ाई रखेंगे पौने तीन इंच, ठीक है। पौने तीन हम यहाँ पर भी रखेंगे इस प्रकार से, और इसे निशान लगा लेंगे। यहाँ से भी ऐसे सीधा एक निशान लगा लेंगे, आधा इंच धकाकर एक निशान लगाएंगे ऐसे, और इस गोलाई को हम यहाँ पर ऐसे बना लेंगे, ठीक है। ये ध्यान देने योग्य बातें हैं सब दोस्तों, इसे ध्यान दीजिएगा, और जब मैं लास्ट में आपको कंप्लीट करके बताऊंगा इसे तो उसे भी आप ज़रूर देखिएगा। जैसे चेस्ट है, इसका अपर चेस्ट चौंतीस इंच, ठीक है। चौंतीस इंच में आप दो इंच मिला दीजिए तो ये कितना हो जाएगा, छत्तीस इंच। छत्तीस का वन फोर कितना आएगा, नौ इंच। तो इसे यहाँ पर आपको नौ इंच रखना है फिक्स, ठीक है, इससे ज़्यादा नहीं रखना है। कमर कितनी है इसकी, कमर है अट्ठाईस इंच, अट्ठाईस मतलब वन फोर में आएगा सात इंच, ठीक है, सात आ गया वन फोर, एक इंच इसके डॉट का और डेढ़ इंच इस पर रख लेंगे हम मार्जिंग। ये मार्जिंग हमें हर ब्लाउज में रखना ही है, तो हम इसे कैसे लगाएंगे निशान, ऐसे, ठीक है। ये हो गया दोस्तों। अब मैं इसे भी कर लेता हूँ कटिंग, फिर आपको सिखाता हूँ कि फ्रंट कैसे काटेंगे हम प्रिंस कट ब्लाउज का।
यहाँ पर देखिए आपको एक डॉट पॉइंट निकालना है। डॉट पॉइंट आप इसे डबल भी रख सकते हैं और नहीं तो आप ऐसे देखिए सवा आठ आ रहा है तो आप सवा चार पर एक निशान लगाइए और सवा चार पर निशान लगाने के बाद इस प्रकार से डॉट का पॉइंट उठा लीजिए। जब गला इसका बड़ा रहता है तो डॉट थोड़ा सा लंबा लगता है, लगभग इस पर डॉट आएगा हमारा छः इंच का, ठीक है। ऐसे ही इसकी कटिंग करना है। और तेरह इंच मैंने शोल्डर इसलिए रखा था इसका, यदि हम छोटा गला रखते हैं और अगर शोल्डर को छोटा सा रख लेंगे तो आपका ब्लाउज टोटल बिगड़ जाएगा, कभी भी सही नहीं बैठेगा। और देखिए सभी लोग दस नौ गला नहीं पहनते हैं, छः पाँच भी गला पहनते हैं। तो ये जो मैंने कटिंग का आपको मेथड बताया, ये पाँच इंच गले पर भी चलेगा, छः इंच गले पर भी चलेगा। तो इस गले की हम कर लेते हैं इस प्रकार से गोलाई, ठीक है, और इसे भी हम कर लेते हैं कटिंग। ये देखिए ये हमारा बैक कट कर तैयार हो गया है। अब इसकी हम करेंगे फ्रंट की कटिंग और डायरेक्ट हम प्रिंस कट किस प्रकार से कटिंग करेंगे आप देखिए इस वीडियो में। अब इसे हमने इस तरफ मोड़ लिया, अब ये जो खुला वाला भाग है ना ये ये हमारे तरफ आ गया, ठीक है। अब इसे प्रिंस कट कैसे काटेंगे, आप डायरेक्ट कपड़े पर सीख रहे हैं तो बहुत ज़रूरी है आपको देखना। और ये देखिए मैंने अठहत्तर सेंटीमीटर कपड़े पर ही आपको इस ब्लाउज़ का कटिंग बता रहा हूँ, तो आप इसे पूरा ध्यान तक देखेंगे, ध्यान से देखेंगे। ये यहाँ पर आधा इंच हमने छोड़ दिया इस तरफ, ये हमारी हुक और हाई पट्टी के लिए होगा, ठीक है। यहाँ पर हम रखेंगे ऐसे, ठीक है, इसे सीधा रख लेंगे इस प्रकार से, ये रख लिया हमने। अब देखिए इसे आप पौन इंच नीचे उतार देंगे कपड़े को, फ्रंट वाले को, पाव से आधा इंच इसे ऊपर चढ़ाएंगे ऐसे, ठीक है। समझ में आ गया होगा आपको। ये देखिए मैं दो निशान लगाकर आपको समझा देता हूँ। ये बैग मेरा यहाँ से है, बैग यहाँ से है और ये आधा इंच हमने ऊपर चढ़ा दिया है, ठीक है। ये समझ में आ गया आपको, यहाँ पर भी देख लीजिए, ठीक है। अब इस गले को हम आगे पूरा उतार लेते हैं क्योंकि फ्रंट का गला भी हमारा छः इंच है, तो ऐसे कर कर ऐसे लगभग आधा इंच हमारा गला आगे का नीचे जाएगा इस प्रकार से, ठीक है। ये क्यों जाएगा, क्योंकि हम जब शोल्डर दबाएंगे तो ये हमारा बरोबर आ जाएगा। अब देखिए यहाँ से क्या करेंगे आप, जैसे ये हमारा नीचे वाली ड्राइंग है, यहाँ से डेढ़ इंच पर एक ड्राइंग और लगा लेंगे, यानी ऐसे। ठीक है, समझ गए होंगे आप। अब क्या करेंगे, ये जो हमारी बैक की ड्राइंग है इसे हम इस प्रकार से उठा लेते हैं। ठीक है, ये बैक की ड्राइंग उठाई हमने, एक ड्राइंग हम ऐसे सीधी उठाएंगे और यहाँ पर लगाएंगे। ठीक है, ये हो गया हमारा प्रिंस कट ब्लाउज की कटिंग की मार्किंग। ठीक है, आपको समझ में आ गई होगी। देखिए दोस्तों, इसका गणित निकालने का एक सीधा फार्मूला है। जैसे चेस्ट है हमारा 36, ये फुल चेस्ट है, और कमर है हमारी 28 इंच। इन दोनों के बीच में गैप आ रहा है 8 इंच का। 8 इंच के गैप में हम 1 इंच प्लस कर देंगे तो ये हो जाएगा हमारा 9 इंच। ठीक है, 9 इंच को हमें दो पल्लों में बांटना है, तो एक पल्ले के लिए हमारा आ रहा है 4.5 इंच। 4.5 इंच आया और 4.5 इंच आने के कारण क्या हो गया, हमने 1 इंच दे दिया पीछे बैग में डॉट के लिए। तो जब हम 1 इंच डॉट के लिए दे देंगे तो हमारे पास कितना बचेगा, 3.5 इंच। 3.5 इंच हमें यहाँ पर सामने डॉट के लिए कपड़ा देना है अलग से। ठीक है, तो डॉट 3.5 इंच का हम किस प्रकार देंगे आप देखिए। देखिए यहाँ पर कितना रखेंगे आप, यहाँ पर रखेंगे हम पौन इंच का एक डॉट पॉइंट, जिसे हम प्रिंस कट जोड़ेंगे उसे हम डॉट पॉइंट के रूप में लेते हैं। और इससे क्या होता है दोस्तों, इस प्रकार से जब हम blouse ki cutting करते हैं तो यहाँ पर आर्म होल के वहाँ पर जो मुंडे में हमारे जो सल आते हैं ना, वो ख़त्म हो जाते हैं। कई लोग क्या करते हैं, इसे सिर्फ नीचे डॉट दे देते हैं पूरा 3.5 इंच का एक तरफ से, और उस कारण से क्या होता है, ऊपर यहाँ पर झोल आ जाता है। यहाँ पर कटिंग करते हैं ऐसी तिरछी और नीचे कर देते हैं चौड़ी। तो इस प्रकार से आपको कटिंग नहीं करना है, आपको ऐसे जो मैं बता रहा हूँ एक साधारण फार्मूला, इस हिसाब से कटिंग करना है। देखिए इस निशान को हम यहाँ ले जाएंगे ऐसे। समझ में आ गया आपको? नहीं समझ में आ गया होगा तो वापस रिवर्स करते हैं। ये देखिए यहाँ जमा हुआ था ये, ये ऊपर से आधा इंच हमारा नीचे है बैग रखा हुआ है, तो इसे हम सीधे यहाँ से उठाकर इस निशान पर ले जाएंगे। ठीक है, ये लेके गया मैं, और यहाँ से ये जो बैग है ना, इसी के साथ हमें गुलाई दे देना है। ठीक है, जब हम फ्रंट इस पर जमाएंगे तो उसे गुलाई थोड़ा सा टर्न हम बाद में कर लेंगे, लेकिन अभी फ़िलहाल में हमारे पास सुविधा क्या है बैग की, तो बैग से हमने इसे आगे ले गए। जैसा हमारा फुल चेस्ट है इसका 36 का 1/4 आएगा 9 इंच। 9 इंच में हम सवा इंच बढ़ा देंगे। कैसे बढ़ाएंगे सवा इंच? पौन इंच हमने यहाँ दिया और आधा इंच हमारा दबाव का, तो सवा इंच बढ़ाकर ये कितना हो जाएगा, 9 और सवा हो जाएगा हमारा ये 10.25 इंच। तो यहाँ पर हमें 10.25 पर एक निशान लगा लेना है यहाँ पर।
क्या हो गया, देखिए सवा दस पर हम एक निशान लगा लेंगे। ये मार्जिन आधा इंच की आगे छोड़ देंगे, ठीक है। ये छोड़ दिया मैंने, देख लीजिए ध्यान से, यहाँ पर मार्जिन को छोड़ दिया आधा इंच, जो हुक और आई की पट्टी में दबेगी, और यहाँ से सवा दस रख लिया है, यानी सवा इंच मैंने यहाँ पर बढ़ा दिया है। तो यहाँ पर लगा देंगे एक निशान। अब क्या करेंगे, नीचे नीचे क्या है दोस्तों, जैसे हमारा ढाई इंच का डाट आएगा तो हमें क्या करना पड़ेगा, एक इंच हमने डाट का छोड़ा यहाँ पर और एक इंच लगभग यहाँ है, ये हो गया हमारे पास दो इंच, ठीक है। और हमें करना है ढाई से पौने तीन इंच, तो हम क्या करेंगे, ऐसे ही जो कमर की ड्राइंग है ना, यहाँ से सवा इंच लगभग बाहर कर लेंगे और इसे ऐसे निशान लगा लीजिए, ठीक है। ये देख लिया आपने, बाहर से निशान लग गया। अब दोस्तों इसे क्यों लगाया हमने बाहर से, यदि हमें बाद में कम पड़ गया कपड़ा, जब हम कमर जोड़ेंगे तो हमारे पास कपड़ा नहीं होगा, इसीलिए हमने इसे पौने इंच बढ़ा दिया है। डॉट लगने के बाद ये हमारा फिक्स आना चाहिए, ठीक है। ये आपको समझ गया होगा दोस्तों, पूरा ध्यान से देख लीजिए, नहीं समझ में आया होगा तो एक बार और मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहले मैं क्या करूँगा, यहाँ से रखूँगा ऐसे और इसे लगा दूंगा निशान, ये होगा हमारा कटिंग वाला निशान, ठीक है। अब इसे कर लेते हैं एक तरफ ऐसे, ठीक है दोस्तों, समझ में आ गई आपको। एक निशान और लगा लेते हैं हम, देखिए यहाँ पर ऐसे रखकर यहाँ पर, ठीक है, ये निशान लगा लिया मैंने। अब ध्यान देंगे हम कि हमें कटिंग करना किस प्रकार से, यहाँ रखेंगे और ये निशान लगा लिया हमने, ठीक है। एक निशान हम यहाँ से इस प्रकार से यहाँ लगा लेते हैं। देखिए यहाँ पर हमने पौन इंच दे दिया और सवा दो इंच का हम रखेंगे नीचे डॉट का पॉइंट, ठीक है। इसी प्रकार से आपको कटिंग करना है। यहाँ पर पौन इंच दे दीजिए, जैसे आपने देखा होगा यहाँ पर डायरेक्ट साढ़े तीन इंच का डॉट दे देते हैं, तो उससे क्या होता है, यहाँ पर जो फिनिशिंग आना चाहिए ब्लाउज की वो नहीं आती है, ठीक है। तो आपको भी इसी प्रकार से देना होगा। और इसे कैसे करेंगे आप, ऐसे ऐसे, ये बिना फ्रेंच कर्व की कटिंग है दोस्तों, इसीलिए आपको मैं डायरेक्ट निशान लगाना सिखा रहा हूँ। और इसी तरह से करिएगा, आपको कोई टेंशन नहीं आएगी कभी भी जीवन में। कोई अपने को किसी भी चीज़ का गुलाम नहीं बनना है। यदि स्केल नहीं है तो कोई बात नहीं, फ्रेंच कर्व नहीं है तो कोई बात नहीं, और फर्मे नहीं है तो कोई बात नहीं। फर्मे की क्या ज़रूरत है, आप डायरेक्ट कटिंग सीख जाइए इस चैनल पर। देखिए अब इसे मैं कटिंग करता हूं और फिर जमा कर आपको दिखाता हूं इसका फार्मूला।
क्या करते हैं, इस साइड के भाग को भी लेते हैं हम यहाँ पर और इसे भी यहाँ पर लगा देते हैं। ठीक है, ये मैंने लगा दिया। अब मुझे इसका चेस्ट कितना चाहिए आपको मालूम है ना, मुझे चेस्ट चाहिए इसका 9 इंच। वन फोर कितना आया था हमारा, 36 का 9 इंच। ऐसे रखेंगे हम यहाँ पर। ये देखिए आगे हाई पट्टी में दबाव आ गया और इसके बाद यहाँ लगाया हमने निशान। ये कितना आया हुआ हमारा 9 इंच। 9 इंच पे इसे छटका लगा लेंगे। आपको कटिंग करना बहुत आसानी तरीके से सिखाऊंगा मैं, इसी तरीके से आप कटिंग सीखिए। ठीक है, अब इसे क्या करते हैं हम, हल्का सा ऐसे पाव इंच का बस आगे का गड्ढा दे देंगे। ठीक है, ये समझ गए आप। बस इतना ही आपको आगे का गड्ढा देना है इसका, और इसे बरोबर यहाँ पर बरोबर देखिए ये बिल्कुल बरोबर आ गया है। इस प्रकार से आप 9 इंच चेस्ट रख लीजिए। अब मैं बताता हूँ आपको कमर, कमर कैसी रखेंगे। ये मैंने रखा और इस भाग को आप यहाँ पर लगा लेंगे ऐसे। ठीक है, जब ये हमारा जुड़ेगा तो देखिए ये कितना है आड़ा तिरछा, ये बिल्कुल हमारा बरोबर आ जाएगा। अब यहाँ से देखिए ये हमने आधा इंच इसके ऊपर चढ़ा दिया है दोनों मार्किंग दबाकर। तो यहाँ से आपको कितनी रखना है, 7 इंच। ये हो गई हमारी कमर, 7 इंच की कमर आ गई। और यहाँ से देखिए ये मैंने इसकी ड्राइंग लगा दी। इस प्रकार से आप डायरेक्ट कपड़े पर फर्मे से भी अच्छी कटिंग कर सकते हैं। ठीक है, आपको समझ में आ गया होगा। ये सब जब जुड़ के यहाँ जाएगा तो ये बिल्कुल फिक्स अपनी कटिंग आ जाएगी। और एक चीज़ देख लेते हैं थोड़ी सी, यहाँ पर देखिए हल्का सा कभी ऊपर आ रहा है तो इसे भी आप छटिंग कर लीजिए। बस ये हो गई प्रिंस कट ब्लाउज की कटिंग। इतना सिंपल काम है दोस्तों। चलिए अब आपको मैं कॉपी पर इसका पूरा ड्राइंग उतारकर और फिर समझाता हूँ कि किस प्रकार से हमने इसकी कटिंग की है और इसका गणित आज अगर आप समझ गए तो आप हर साइज का प्रिंस कट ब्लाउज कटिंग कर सकते हैं। देखिए दोस्तों, हमने प्रिंस कट आपको ब्लाउज कटिंग करके दिखाई है। यहाँ पर ऐसे रखा हमने, ठीक है। यहाँ पर ये हो गया हमारा आर्म होल और ये हो गया हमारा गला, ठीक है। ऐसे ये देखिए यहाँ रखा हमने और इसे यहाँ रखा ऐसे, ठीक है। तो हमने प्रिंस कट कैसे कटिंग किया, ऐसे, ठीक है। अब प्रिंस कट जब हमने कटिंग किया था तो आपको बताया था, जैसे हमारा चेस्ट है इसका वन फोर में थर्टी सिक्स चेस्ट है, ठीक है, और इसका वन फोर कितना आया, नौ इंच। हमने जो बैक कटिंग किया था उसके में क्या है, बैक कटिंग का हमने किस प्रकार से किया था उसे अलग बताया जाएगा और फ्रंट की कटिंग का अलग बताया जाएगा। तो आप पहले सीखेंगे फ्रंट की कटिंग का, ठीक है। वन फोर कितना आया इसका, नौ इंच, ठीक है। तो ये जो हमने टक्स पॉइंट लिया था, इसके लिए क्या किया था, सबसे पहले कटिंग में हमने यहाँ पर से पौने इंच नीचे उतार दिया था ऐसे, ठीक है। और यहाँ से क्या किया था, निशान लगाया था तब आधा इंच इसे ऊपर कर दिया था। ये किससे करा था, जो हमने बैग बनाया था, ठीक है ना, आपको समझ में आ गया होगा। तो इसे ऊपर आधा इंच इसलिए रखा था कि जैसे ये हमारा यहाँ पर जॉइंट आता है ना, ये वाला, और इस तरफ का जॉइंट आता है हमारा आधा इंच का, तो ये जो दोनों जब जॉइंट लगते हैं तो ये भाग नीचे दब जाता है, तो ये जो हमारा आधा इंच है ना वो नीचे आता है, नीचे की तरफ आ जाता है, ठीक है। इसीलिए हम इसे आधा इंच ऊपर बढ़ाते हैं। और ये आपको हर साइज में बढ़ाना है, किसी भी साइज का प्रिंस कट काटेंगे आप तो ये जो पौन इंच मैंने नीचे बढ़ाया था और आधा इंच आप ऊपर बढ़ाएंगे, इसे बढ़ाना ही आपको पड़ेगा, ठीक है। अब मैंने क्या किया था, जब मैंने इस चेस्ट की कटिंग की थी, ठीक है, तो चेस्ट में जैसा हमारा नौ इंच तैयार था तो इसे सवा इंच हमने प्लस कर दिया, सवा इंच, ठीक है। ये हमने सवा इंच लिखा हुआ है, एक इंच एक जो है हमारा हिंदी का लिखा हुआ है, तो इसे आप सवा इंच समझ लीजिए। सवा इंच प्लस करा तो ये हमारा कितना आ गया था दोस्तों, ये आ गया था हमारा सवा दस इंच, दस इंच दो पॉइंट। कहाँ पर आया था, यहाँ पर, ठीक है, ये दस इंच दो पॉइंट था। जब हमने इन दोनों की सिलाई में दबा दिया इसे पौन इंच, तो ये कितना आ गया हमारा, ये आ गया था हमारा नौ इंच, ठीक है। यहाँ पर एक तिरछा ऐसा डाच दिया था, याद है आपको, ये था हमारा पौन इंच का और आधा इंच दिया था हमने यहाँ पर दबाव, तो वह हो गया हमारा सवा इंच, ठीक है। सवा इंच के बाहर हमने क्या किया, यहाँ पर डेढ़ इंच की दी थी मार्जिन। ये डेढ़ इंच की मार्जिन आपको हर ब्लाउज में देना है। कभी भी क्या होता है, शरीर दुबला पतला मोटा होते रहता है, उसी हिसाब से हमें डेढ़ इंच की मार्जिन एक्स्ट्रा ब्लाउज के लिए तो रखना ही पड़ती है, चाहे कुछ भी हो। और ये जो हमने चेस्ट का चौड़ाई जो रखी थी ना, यहाँ से सामने की तरफ से रखी थी, इसे पीछे की तरफ से नहीं रखना है, ठीक है। तो आपको बता देता हूँ मैं ये मैंने किस प्रकार से रखा था। देखिए चेस्ट इसका था नौ इंच, इसका आधा भाग हुआ साढ़े चार इंच, ठीक है। वन फोर नौ, नौ का आधा साढ़े चार, ठीक है। तो मैंने क्या किया था, यहाँ से इसे रखा था सवा चार इंच, इस पाव इंच को कर दिया था मैंने माइनस, ठीक है। तो ये कितना रखा था यहाँ पे, चार इंच एक पॉइंट, ठीक है। ये भाग इसे ऐसे ही रखना है। और जब हमने नीचे की तरफ रखा था, यहाँ जैसे सवा चार था तो यहाँ पर कितना आ गया था हमारा सवा तीन इंच, तो हमने इस ड्राइंग को ऐसे तिरछी कर दी थी, ठीक है।
और इसका बस्ट पॉइंट हमने कैसे निकाला था चेस्ट का, वो भी मैं आपको बता देता हूँ। देखिए ये बस्ट पॉइंट हमने, जैसे चेस्ट था हमारा 9 इंच, इस पर एक इंच हमने प्लस कर दिया था, ठीक है। और आधा इंच ये जो हमारा ऊपर एक्स्ट्रा था ना, इसे हमने एक्स्ट्रा में ही रखा हुआ है क्योंकि ये हमारा शोल्डर में दबाव आएगा। तो ये जो बस्ट पॉइंट हमारा यदि तैयार आएगा तो 10 इंच आएगा और कटिंग हमने की इसकी साढ़े दस इंच पर, ठीक है। आपको ये बात समझ में आ गई होगी, बस्ट पॉइंट निकाला था साढ़े दस इंच पर, ठीक है। ये समझ में आ गया बात आपको। अब मैं आपको एक और चीज़ समझा देता हूँ। क्या समझाना है, चेस्ट हमारा है 36, तो कमर हमारी कितनी हो गई, कमर हो गई थी हमारी 28। इन दोनों के बीच में जो गैप बनता है वो बनता है हमारा 8 इंच का। 8 इंच पर 1 इंच हमने प्लस कर दिया, ठीक है। तो ये कितना हो गया हमारा 9 इंच, ठीक है। 9 इंच हमारे पास ये तैयार आया। तो इस पर से हमने क्या किया, साढ़े चार इंच आधा आया हमारा, एक एक इंच हमने बैग में डॉट दिया था, तो हम इस पर से 1 इंच कम कर देंगे, तो कितना बचेगा हमारे पास, साढ़े तीन इंच, ठीक है। साढ़े तीन में से हमने क्या किया, पौन इंच यहाँ पर दे दिया, वन में मतलब एक इंच में दो पॉइंट कम यानी पौन इंच। अब यहाँ से जब हमारे साढ़े तीन में से पौन इंच निकल जाता है तो कितना बचता है दोस्तों, ये बचता है हमारा दो पॉइंट थ्री, मतलब पौने तीन, ठीक है। तो हमने यहाँ पर इस प्रकार से पौने तीन इंच का एक डॉट दे दिया इस जगह पर, ठीक है। जब ये पौने तीन इंच का हमने डॉट दिया और पौन इंच का यहाँ पर दिया, तो ये दोनों मिलाकर हमारे हो जाते हैं साढ़े तीन इंच, ठीक है। साढ़े तीन इंच डॉट इसका तैयार आता है। और इसी प्रकार से आप किसी भी कमर पर डॉट निकाल सकते हैं। और मुझे कुछ कमेंट आई थी कि जैसे चेस्ट 40 है और कमर 38 है तो उसके लिए कैसे कटिंग करेंगे। जैसे चेस्ट 40 है और कमर 38 है तो उसके लिए कैसे कटिंग करेंगे, उन चीज़ों का भी हमारे पास जवाब है और उसे हम कटिंग के रूप में बताएंगे। हम ऐसे बार-बार कमेंट पर नहीं बता सकते, ठीक है। हम कटिंग करके आपको बताएंगे कि उस समय आपको क्या करना है और क्या नहीं करना है। अब समझ लेते हैं हम बैग। बैग हमने कैसे कटिंग किया था। अब यहाँ पर लगाते हैं निशान, ठीक है। और देखिए यहाँ पर हमने लगाया गले का निशान, ये हमारा 6 इंच का था और यहाँ पर रखा हमने इसी प्रकार से ऐसे। अब देखिए दोस्तों शोल्डर इनका कितना था, यहाँ पर हम शोल्डर इसलिए बता रहे हैं, फ्रंट में शोल्डर हमने इसलिए नहीं बताया क्योंकि शोल्डर का सारा मेथड हमने बैग में बता चुके थे, ठीक है। अब जैसे देखिए ये गला है हमारा <clears throat> मात्र छः इंच का, ठीक है। तो हमने इसको शोल्डर कितना रखा था पूरा टोटल, यहाँ पर रखा था तेरह इंच। शोल्डर कितना था, चौदह इंच, ठीक है। तो इस पर से हमने एक इंच माइनस कर दिया और शोल्डर रखा था हमने तेरह इंच, यहाँ से तेरह इंच। तेरह इंच में हमने क्या किया, पौने तीन इंच का इसका चौड़ा गला रखा। जब बड़े हम गले बनाते हैं तो आपने देखा है दो सवा दो, इससे आगे हम जाते ही नहीं, क्योंकि उसे हमने अलग तरीके से कटिंग बताना होती है। लेकिन जब हम इस प्रकार से कटिंग बताते हैं तो आपको क्या बताया मैंने, पौने तीन इंच गले की चौड़ाई और बाकी का जो बचता है शोल्डर के लिए हम छोड़ देते हैं। ये हमारा कुल रहता है तेरह इंच, ठीक है। अब आर्म होल का जो हमने लंबाई रखी थी गले की, ये छः इंच रखी थी। यदि ये गला हमारा आठ नौ रहता तो हम इसका आर्म होल का गड्ढा यहाँ से रखते साढ़े पाँच पाँच, तो हमारा आर्म होल सोलह आ जाता। ये क्यों आता, क्योंकि फिर हमारा ये भाग इस तरफ जाता है, ठीक है ना। तो आप समझ गए होंगे। All Size का मेथड मैं सिखाता हूँ हर वीडियो में, आप ज़रूर ध्यान से देख लीजिए। अब कमर पे हमने क्या किया था, यहाँ पर एक इंच डॉट का और सात इंच कमर तैयार और डेढ़ इंच का यहाँ पर दिया था बाहर दबाव, ठीक है। ये सिंपल से हमने बैक की कटिंग करके आपको बता दी थी। इसी प्रकार से मैंने आस्तीन की कटिंग बताई थी आपको। आस्तीन हमारी इस प्रकार से थी, ठीक है। हमने आस्तीन में एक इंच दबाव का रखा था क्योंकि ये हमारा सिंपल ब्लाउज है, और यहाँ से आधा इंच हमने डॉट रखा था। <clears throat> आधा इंच का आगे की तरफ गड्ढा बढ़ा देते हैं हम लोग इस प्रकार से। आस्तीन की लंबाई थी चार, गोलाई थी बारह इंच, यानी बाईस से बारह, ठीक है। तो बारह में हमने क्या किया था, यहाँ पर डायरेक्ट यहाँ से यहाँ पर आठ इंच रखा था। क्यों रखा था, क्योंकि हमारा शोल्डर आर्म होल की गोलाई सोलह इंच थी, ठीक है। ये समझ में आ गया आपको। तो यहाँ पर सोलह रखकर हमने इस प्रकार से कटिंग कर ली थी। देखिए हाफ में भी बता देता हूँ आपको कटिंग में इसकी, ऐसे हमने यहाँ लगाया यहाँ पर, ठीक है, ऐसे। और यहाँ पर लंबाई रखी थी चार, तो हमने रखी थी साढ़े चार इंच, आधा इंच यहाँ पर दबाव का, और यहाँ से एक इंच हमने बढ़ा दिया था अंदर मोड़ने का, ठीक है। यहाँ से हमने रखा था सीधा आठ इंच पर, क्योंकि सोलह इंच हमारा आर्म होल की गोलाई थी। और यहाँ पर बाइसेप था हमारा बारह, तो हमने रख लिया था छः, और यहाँ पर रखा था आठ। इसी प्रकार से हम blouse ki cutting करते हैं। और आर्म होल का गड्ढा इसका ढाई इंच काटा था हमने सिर्फ, ठीक है दोस्तों। इसी प्रकार से blouse ki cutting होती है। आपको Parag Tailors चैनल पर पूरी सिलाई क्लास का ज्ञान दिया जाएगा। और सिलाई क्लास वो वाली सिलाई क्लास नहीं कि आपको सिर्फ रखील बताकर काम बता दिया जाए। आपको पहले हम ब्लाउज काट के बताते हैं, फिर यहाँ पर ड्राफ्टिंग उतार कर बताते हैं कि हमने कहाँ कहाँ क्या क्या गणित निकाला। ये दोस्तों, यदि आपके मन में कोई भी क्वेश्चन है, कोई भी सवाल है, तो कमेंट्स बॉक्स का उपयोग कीजिए। और आपको मालूम है कि हर कमेंट का मैं जवाब हंड्रेड परसेंट देता हूं। तो दोस्तों चलिए आज के लिए इतना ही। Thanks for watching. जय हिंद, जय भारत।
सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल Parag Tailors को और बेल आइकन का बटन दबाइए ऑल के ऑप्शन के साथ, ताकि आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे।